होली के दिन इसे घर लाना मत भूलना, जन्म जन्मांतर की गरीबी मिट जाएगी, आगे आपकी मर्जी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। अगर आप होली के दिन इस चीज़ को घर पर ले आएंगे जो हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो आपके जीवन की कायाकल्प हो जाएगी, आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का आगमन हो जाएगा और आप धन वैभव से संपन्न हो जाएंगे। दोस्तों, इस साल की जो होली है वो बेहद ही खास और बेहद ही सुंदर है। अब क्यों बेहद ही खास, बेहद ही सुंदर है, इसके पीछे मैं कारण बता दूं, क्योंकि दोस्तों 24 मार्च को Holika Dahan और 25 मार्च को रंग उत्सव मनाएंगे और इस वर्ष बहुत बड़ा chandragrahan है। और दोस्तों जब chandragrahan लगता है तो होली का प्रभाव और भी बढ़ जाता है। जो लोग साधक है, जैसे कि तंत्र क्रिया जानते हैं, जो लोग जैसे कि मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं, या फिर जो लोग जैसे कि आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उनके लिए chandragrahan बहुत ही ज़्यादा इस वर्ष शुभ रहेगा। कैसे शुभ रहेगा वो भी हम आपको बताएंगे। 2024 में तो होली के दिन दोस्तों chandragrahan है और chandragrahan के समय अगर कोई भी क्रिया करते हैं, कोई भी उपाय को अपनाते हैं, या फिर कोई भी जो क्रिया होती है उसे अगर आप अपने जीवन में पालन करते हैं तो आपको ज़रूर लाभ मिलेगा, चाहे धन आकर्षित करने के लिए, चाहे कोई भी दौलत पाने के लिए। ये होली बहुत ही खास होने वाली है। दोस्तों हिंदू पंचांग के अनुसार फाल्गुन poornima को Holika Dahan और इसके अगले दिन होली मनाई जाती है। इस साल फाल्गुन poornima तिथि 24 मार्च को सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से शुरू होगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन यानी कि 25 मार्च को दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगा। 24 मार्च को Holika Dahan है। इस दिन Holika Dahan के लिए शुभ मुहूर्त देर रात ग्यारह बजकर एक मिनट से लेकर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक है। ऐसे में Holika Dahan के लिए आपको कुल एक घंटा चौदह मिनट का समय मिलेगा। अब बात करते हैं कि आखिर कब है होली और रंग कब खेला जाएगा, रंग वाली होली कब खेली जाएगी। देखिए, होलिका के अगले दिन होली मनाई जाती है, इसीलिए इस साल 25 मार्च को होली है। इस दिन देश भर में धूमधाम से रंगों वाली होली मनाई जाएगी। लेकिन याद रहे, इस दिन ग्रहण भी पड़ रहा है। दोस्तों होली पर ग्रहण का साया हिंदू पंचांग के अनुसार होली का त्योहार हर वर्ष फाल्गुन मास की poornima तिथि की रात में आरंभ होता है। इस दौरान Holika Dahan किया जाता है और उसके अगले दिन रंगों से होली खेली जाती है। इस वर्ष 24 मार्च को Holika Dahan किया जाएगा और 25 मार्च को होली खेली जाएगी। होली के ही दिन यानी 25 मार्च को साल का पहला chandragrahan लग रहा है, जो भारतीय समय अनुसार सुबह दस बजकर दो मिनट से शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर दो मिनट पर समाप्त होगा। हालांकि उपछाया होने की वजह से ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। दोस्तों इसके कारण यहाँ सूतक काल मान्य नहीं होगा। अब जब सूतक काल मान्य नहीं होगा तो दिल खोलकर होली मनाएं, आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। भारत में इस chandragrahan का कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। होली जमकर मनाएं, जय श्री राम भगवान का नाम लेकर होली खेलें, आपके ऊपर कभी ग्रहण नहीं लगेगा।
राम के नाम से ही ग्रहण शुभ परिणाम देने लगता है, शुभ फल देने लगता है। होली पर आपका बाल बांका भी नहीं होगा। एक बात नोट कर लीजिए दोस्तों, दूर दूर तक इस चंद्र ग्रहण का भारत पर कोई असर नहीं होगा। ये ग्रहण बाहर विदेशों में लग रहा है, वो भी रात के समय, क्योंकि बाहर विदेशों में उस समय रात होगी, इसीलिए भारत में इसका कोई भी असर नहीं है। जब सूतक काल नहीं लग रहा है तो जमकर खेलिए होली। अब दोस्तों, होलिका की अग्नि में ये तीन चीज भूलकर भी मत डालना, इससे उल्टा आप पर गरीबी आ सकती है, घर में कंगाली आ सकती है। होली के दिन ऐसी पूजा कभी न करें। दोस्तों, सनातन परंपरा में होली का त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना गया है। होली का महापर्व खुशियों और रंगों से भी जुड़ा हुआ होता है। होली की रात को देवी शक्तियों की रात माना जाता है। इस दिन असुरी शक्तियों का नाश होता है और देवी शक्तियों का उद्यम होता है। इसे दरिद्रता का नाश करने का, जीवन में चल रही परेशानियों को मिटाने का, दुख तकलीफ और सारे कष्टों से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा दिन माना जाता है। शास्त्रों में नक्षत्र विद्या में होली की रात को सिद्धि की रात कहा गया है। इस दिन नकारात्मक और सकारात्मक ऊर्जाएं दोनों ही बहुत ज्यादा सक्रिय रहती हैं, इसीलिए लोग सदियों से इस दिन सिद्धियां हासिल करने के उपाय करते आए हैं। होली की रात में जो साधना की जाती है वो बहुत ही कारगर और फलदायी सिद्ध होती है, जो कि सौ प्रतिशत सिद्ध हो ही जाती है। इस दिन आप किसी भी देवता की साधना को सिद्ध कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे होली पर किए जाने वाले कुछ ऐसे प्रभावशाली उपाय जिनसे आप आने वाले नए हिंदू वर्ष में खुशियां ही खुशियां पाओगे। आप अपना दुख दर्द तथा कष्टों को मिटा सकेंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि होली पर ये तीन चीज़ें कभी नहीं चढ़ानी चाहिए, इससे उल्टा आप बर्बाद हो सकते हैं। तो दोस्तों, अगर नहीं जानते तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण ज़रूर लिखें। अब आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि Holika Dahan पर होली की अग्नि में टूटा हुआ गन्ना अर्पित नहीं करना चाहिए, ना ही होली में खराब गन्ना अर्पित करना चाहिए। इससे उल्टा आपको होली मैया का श्राप लग सकता है। टूटा हुआ गन्ना पूजा पाठ में इस्तेमाल नहीं किया जाता, इससे होली माता जाते जाते आपको श्राप दे सकती है, आपके घर में गरीबी का वास हो सकता है। शास्त्रों में माना जाता है कि जब Holika Dahan होता है तब होली की अग्नि में पवित्र चीज़ों को ही डालना चाहिए। जब आप अग्नि में गन्ना डालें तब गन्ने के ऊपर हरे भरे पत्ते ज़रूर होने चाहिए, क्योंकि पूजा पाठ में अधूरी चीज़ें इस्तेमाल नहीं की जाती। अधूरी चीज़ें इस्तेमाल करने से अधूरा ही फल प्राप्त होगा, इसीलिए गन्ना साबुत होना चाहिए, टूटा हुआ बिल्कुल भी ना हो। हमेशा याद रखें कि Holika Dahan से ठीक पहले गन्ना घर में अवश्य लाकर रख लें और गन्नों की संख्या दो या पाँच या फिर सात होनी चाहिए, यानी विषम संख्या में ही गन्ने हों। दोस्तों, होली की पवित्र अग्नि में पानी वाला नारियल नहीं चढ़ाना चाहिए, इससे आप पाप के भागीदार बन सकते हैं। हमेशा सूखा नारियल होली की अग्नि में अर्पित करना चाहिए। पानी वाला नारियल अग्नि के अंदर भूल कर भी ना डालें। सूखे नारियल को अग्नि में डालने से पहले इस पर पूरे परिवार का हाथ अवश्य लगा लें, इससे होली माता जाते जाते आपको धन से मालामाल बनाएगी।
आपकी गरीबी को साथ ले जाएगी। पानी वाला नारियल आप पूजा के दौरान फोड़ सकते हैं, लेकिन अग्नि में कभी मत डालना। सूखा नारियल अग्नि में डालने से होली माता आपकी सभी परेशानी को अपने साथ ले जाती है और अग्निदेव भी प्रसन्न हो जाते हैं। अगर आपके मन में बुरे ख्याल आते हैं, अज्ञात भय आपको सताता रहता है, तो Holika Dahan की पूजा के दौरान एक सूखा नारियल, काले तिल और सरसों को लेकर अपने सिर पर सात बार वार लें और इसे अग्नि में डाल दें। आपकी चिंता होलिका मैया हर लेगी। दोस्तों, माना जाता है कि होलिका माता को घर में बनाए भोग अति प्रिय है। आपने अपने घर में जो भी बनाया है माता को अवश्य अर्पित करें, लेकिन याद रहे गुजिया चढ़ाते समय देख लें कि गुजिया की संख्या तीन नहीं होनी चाहिए। या तो दो चढ़ा लें या फिर पाँच, सात, ग्यारह या फिर इक्कीस चढ़ा सकते हैं, लेकिन गुजिया की संख्या तीन नहीं होनी चाहिए। ध्यान रहे कि केवल एक गुजिया भी नहीं चढ़ानी चाहिए। Holika Dahan में आप बर्फी का भोग लगा सकते हैं और जल अवश्य अर्पित करें। Holika Dahan में गाय के गोबर से बने उपले अवश्य डालने चाहिए। दोस्तों, होली की अग्नि में आप हरा चना, गेहूं की बालियां, कोई भी नई फसल अवश्य अर्पित करें। इससे आपके घर में अन्न धन की कभी भी कमी नहीं होगी। जब आप माता को बालियां अर्पित करें तो देख लें कि टूटी हुई बालियां ना हो, सूखे हुए पत्ते ना हो, बालियां एकदम हरी भरी होनी चाहिए। Holika Dahan की अग्नि में सूखी बालियां चढ़ाने से पाप लगता है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार बताया जाता है कि किसी स्त्री को मासिक धर्म आ जाए तो उसे Holika Dahan की पूजा किसी और से करवा लेनी चाहिए। आप पूजा को वैसे ही पालन करें जैसे आप करते आ रहे हैं, लेकिन मासिक धर्म के दौरान Holika Dahan के पास नहीं जाना चाहिए। आप दूर से Holika Dahan देख सकते हैं और आप किसी और से पूजा करवा सकते हैं। इससे भी आपको फल की प्राप्ति अवश्य होगी। दोस्तों, होलिका की अग्नि में चावल के बने पापड़ और कच्चे चावल अवश्य अर्पित करने चाहिए। Holika Dahan में चावल अर्पित करने से धन की प्राप्ति होती है। इससे आपके घर की गरीबी नष्ट हो जाएगी। कचरी पापड़ आदि Holika Dahan में अवश्य अर्पित करना चाहिए। इसे Holika Dahan से पहले जूठा नहीं करना चाहिए। जो आपने कचरी पापड़ आदि बनाए हैं उन्हें होलिका की अग्नि में अवश्य अर्पित करना चाहिए। इससे आपके घर में धन की कभी कमी नहीं होगी। दोस्तों, माना जाता है कि Holika Dahan से पहले होली की अग्नि में बगैर अर्पित किए गुजिया नहीं खानी चाहिए। जब आप माता को भोग लगाते हैं तभी आपको इनका सेवन करना चाहिए और अपने परिवार में सभी सदस्य एक दूसरे को गुजिया अवश्य खिलाएं। इससे आपसी प्यार मजबूत हो जाता है। माता को भोग लगाने से पहले गुजिया जूठी ना करें। जब आप पूजा वगैरह कर लें तब उसके बाद आप गुजिया खा सकते हैं। हमेशा याद रखें कि माता को गुजिया का भोग लगाने के बाद कन्याओं को गुजिया अवश्य खिलानी चाहिए और दक्षिणा भी देनी चाहिए। इससे नव दुर्गा तथा माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, इस दिन गाय को भोग अवश्य लगाना चाहिए। इस दिन आप गाय को गुजिया वगैरह अवश्य खिलाएं। गाय को मीठा भोग खिलाने से कई जन्मों तक पीढ़ी दर पीढ़ी राज करती हैं। इससे सभी देवी देवताओं को भोग लग जाता है। इस दिन आप कुछ करें या ना करें, लेकिन गौ माता को गुजिया का भोग अवश्य लगा दें।
दोस्तों, इससे होली मैया का आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। दोस्तों, चाहे कुछ भी हो जाए, Holika Dahan के बाद उसके अगले दिन होली की राख को अपने घर में ज़रूर लेकर आना और पूरे परिवार के मस्तक पर उसे लगाना। इस राख को आप काले कपड़े में बांधकर हमेशा घर में संभाल कर रखें और छोटे बच्चों के मस्तक पर इसे तब लगाएं जब उन्हें नज़र दोष लग जाए। इससे नज़र दोष, बुरा साया आपके बच्चे के आसपास भी नहीं भटकेगा। Holika Dahan की राख को आप कपड़े में बांधकर हमेशा घर से संभाल कर रखें, क्योंकि राख से आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं जिससे आपके घर में धन दौलत, सुख समृद्धि की प्राप्ति तथा नकारात्मक ऊर्जा नष्ट की जा सकती है। दोस्तों, माना जाता है कि होली के दिन कोई भी सफ़ेद चीज़ कभी किसी से नहीं लेनी चाहिए। इस दिन टोने टोटके प्रभावशाली रूप में कार्य करते हैं। इस दिन सफ़ेद चीज़ों का इस्तेमाल करके सबसे ज़्यादा टोने टोटके किए जाते हैं, इसीलिए ऐसी कोई चीज़ स्वीकार करने से आपके ऊपर कोई काला जादू हो सकता है। इस कारण होली के दिन आप सफ़ेद चीज़ भूलकर भी किसी से मत लेना। दोस्तों, हमारे वेद पुराण बताते हैं कि होली खुशियों की सौगात लेकर आती है, प्यार का प्रतीक मानी गई है। तो ऐसे में इस दिन मांस मदिरा का सेवन करना नहीं चाहिए। जो भी व्यक्ति होली पर मदिरा का सेवन करता है, मांस का सेवन करता है, तो उसे अगली योनि कुत्ते की मिल जाती है। ऐसा मनुष्य पीढ़ी दर पीढ़ी नर्क की यातनाएं भोगता है। शास्त्रों में वर्णित है कि भगवान कृष्ण को होली का पर्व अति प्रिय है, इसीलिए इस दिन कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जिससे भगवान कृष्ण क्रोधित हो जाएं। होली पर गाली नहीं देनी चाहिए, स्त्री का अपमान नहीं करना चाहिए, सुबह जल्दी बिस्तर छोड़ देना चाहिए, होली के दिन ज़्यादा सोना नहीं चाहिए, होली के दिन पवित्र पर्व पर सहवास नहीं करना चाहिए, इस दिन स्त्री से दूर रहें। पुराणों में उद्धृत है कि इस दिन हर किसी को होली अवश्य खेलनी चाहिए। होली का रंग कई प्रकार की नकारात्मकता को अपने आप नष्ट कर देता है, इसीलिए जो मनुष्य सच्चे दिल से होली खेलता है उसके ऊपर होली मैया का आशीर्वाद सदैव बना रहता है। होली एक पवित्र त्योहार है दोस्तों, इसे अपवित्र करने वाला व्यक्ति सदियों तक कृष्ण भगवान के श्राप का भागी बना रहता है। इसीलिए होली का पर्व सच्चे दिल से तथा सच्ची श्रद्धा के साथ ही मनाना चाहिए। अब दोस्तों, आपको होली पर किए जाने वाले महा उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ। दोस्तों, होली की रात सरसों के तेल का चौमुखी दीपक घर के मुख्य द्वार पर लगाएं, वो उसकी पूजा करें। दोस्तों, इसके बाद भगवान से सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। मान्यता के अनुसार ऐसा करने से हर प्रकार की बाधा का निवारण होता है और यदि व्यापार या नौकरी में उन्नति ना हो रही हो तो 21 गोमती चक्र लेकर Holika Dahan की रात में शिवलिंग पर चढ़ा दें। इससे बिजनेस में फायदा होने लगेगा, धंधा व्यापार में उन्नत होगा। ये बहुत ही कारगर उपाय है, आप इस उपाय को होली पर अवश्य करें। ये उपाय करके हमारे साथ कई ऐसे लोग जुड़े हैं जिनका जीवन पूरी तरह से बदल चुका है। आप भी अपना जीवन अगर बदलना चाहते हैं तो ये उपाय ज़रूर करें। इसी के साथ दोस्तों, लाल मिर्च अनेक प्रकार की समस्याओं से मुक्ति दिलाने में काम आती है। अगर आप किसी इंटरव्यू पर या किसी शुभ कार्य के लिए अगर बाहर जा रहे हैं तो घर की दहलीज पर 5 लाल मिर्च रख दें और घर से निकलते समय उन्हें लांघ कर कदम आगे बढ़ाएं। तो दोस्तों, आपको हर कार्य में सफलता मिलेगी। अगर आपके कार्यों में लगातार बाधाएं आ रही हैं तो ये उपाय ज़रूर कीजिएगा शनिवार की रात को।
सोने से पहले किसी गिलास या फिर कटोरी में पानी ले लें, उस पानी में सूखी लाल मिर्च के बीज डाल दें और उस गिलास या कटोरी को सोते समय अपने सिरहाने रख दें। सुबह उठने के बाद उस बर्तन को उठाकर अपने ऊपर से सात बार उल्टाकर उतारें, यानी कि बाएं हाथ में लेकर जिस और घड़ी की सुई घूमती है उसकी उल्टी दिशा में घुमा लें। फिर उस पानी को घर से दूर जाकर पानी को फेंक दे, फिर बिना पीछे मुड़े घर चले आएं। इससे आपके ऊपर छाई नकारात्मकता दूर हो जाएगी, मन आपका शांत हो जाएगा, दृष्टिकोण सकारात्मक बनेगा और कार्यों में सफलता मिलने लगेगी और विघ्न बाधाएं आना बंद हो जाएंगी। दोस्तों, जिंदगी में सबसे बड़ी समस्या होती है वो होती है धन की। अगर आपको पैसों की किल्लत सता रही है तो दोस्तों धन हाथ में नहीं टिकता। ऐसे में ये उपाय ज़रूर आजमाएं। पांच लाल मिर्च को किसी साफ कपड़े में बांध लें और माता लक्ष्मी का नाम जपते हुए उसे अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं रहेगी, कहीं ना कहीं से धन का आगमन होता रहेगा। ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो ज्ञानवर्धक रही होगी आपके लिए। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।